नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं CITS Fashion Designing के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि काफ़ी बार परीक्षा में पूछे जा चुके हैं और पूछे जाने की संभावना भी काफ़ी ज़्यादा है। दोस्तों इससे पहले हमने CITS Fashion Designing के कुछ और भी क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और ऊपर आई बटन पर भी मिल जाएगा। अगर आपको दिए गए क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ चाहिए या फिर आपका कोई क्वेश्चन है या फिर कोई क्वेरी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के प्रश्न पत्र को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है, नियंत्रण चार्ट में इनमें से कौन सा देखा जाता है? इसके ऑप्शन है ए, पता लगाना कि श्रमिक प्रेरित है या नहीं, बी प्रक्रिया परिवर्तनशीलता की पहचान करना, सी प्रक्रिया की क्षमता की पहचान करें, डी इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही उत्तर है प्रक्रिया परिवर्तनशीलता की पहचान करना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा दावधारी के रूप में माना जाता है? इसके ऑप्शन है ए वह व्यक्ति जो कंपनी का प्रबंधन है करता है, बी वह व्यक्ति जो उद्यम की सफलता में रुचि रखता है, सी ग्राहक, डी विक्रेता। तो इसका सही उत्तर है वह व्यक्ति जो उद्यम की सफलता में रुचि रखता है दावधारी के रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा शब्द एक छोटी दुकान को संदर्भित करता है जो एक विशेष परिधान डिजाइन में माहिर है? इसके ऑप्शन है A bespoke shop, B hotel couture, C boutique, D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बुटीक। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मूल डिजाइन को संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है जिससे अन्य डिजाइन विकसित किए जा सकते हैं? तो इसके ऑप्शन है A drape, B pattern, C block, D template. इसका सही उत्तर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा शब्द एक परिधान में डबल या एकाधिक तह को संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन है A george, B pleat, C dart, D apex. इसका सही उत्तर है प्लेट। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित अवधि में से कौन सा शब्द कपड़े की दिशा को संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है जिस दिशा में इसे काटा जाना चाहिए? तो इसके ऑप्शन है A grain line, B dart, C ease, D tuck. इसका सही उत्तर है A grain line. Next question है, सिलाई के दौरान कपड़े को स्थानांतरित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन है ए सुई, B presser foot, C feed dog, D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है फीड डॉग सिलाई के दौरान कपड़े को स्थानांतरित करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीम गेज के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सच है? तो इसके ऑप्शन है ए शरीर के माप के लिए लंबे टेप का इस्तेमाल किया जाता है, बी छोटे पैमाने से सिलाई मापने के लिए, सी छोटे माप के लिए छोटे पैमाना, डी इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही उत्तर होगा छोटे माप के लिए छोटे पैमाना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से शब्द में से कौन सा सुई खोलने के लिए उपयोग किया जाता है जहां थ्रेड डाला जाता है? इसके ऑप्शन है ये ए हेड, बी आँख, सी सुराख, डी इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही उत्तर है आँख। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द अपरंपरागत और बॉक्स फैशन विचारों के बाहर संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन है ए होते कुटेरे, B prêt a porter, C avant garde, D इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही उत्तर है अवंत गार्डे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब डिजाइनर विज्ञापन के लिए व्यापारिक माल लाता है तो प्रचार गतिविधि को संदर्भित करने के लिए निम्न में से कौन सा शब्द उपयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन है ए अनौपचारिक फैशन शो, बी औपचारिक fashion show, C designer trunk show, D विभागीय फैशन शो। इसका सही उत्तर है डिजाइनर ट्रंक शो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द एक फैशन शैली को संदर्भित करने के लिए प्रयोग किया जाता है जो केवल थोड़े समय के लिए चलन में रहता है? इसके ऑप्शन है ए फैड, बी शैली, सी उत्कृष्ट, डी प्रॉप। इसका सही उत्तर है फैड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुटीक में निम्नलिखित चरणों में से कौन सा उपयोग नहीं किया जाता है? इसके ऑप्शन है ए व्यक्तिगत प्रकार की आवश्यकता, बी मानव आकृति की संरचनात्मक रेखाओं का अध्ययन, सी सामग्री का चयन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही उत्तर है इनमें से कोई भी नहीं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिलाई की गति को नियंत्रित करता है? इसके ऑप्शन है A gas pedal, B pressure foot, C हाथ पहिया, डी इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही उत्तर है गैस पेडल सिलाई की गति को नियंत्रित करता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कारकों में से कौन सा ड्रेसिंग स्टैंड के उपयोग की आवश्यकता है? इसके ऑप्शन है ए यह तीन आयामी विचारों को उत्पन्न करने में मदद करता है, बी यह विभिन्न कपड़े के ढेर को देखने में सक्षम बनाता है, सी यह विभिन्न कोणों पर पर्दे के पिनिंग को सक्षम बनाता है, डी इनमें से सभी। इसका सही उत्तर है ये सभी। ये सभी जो है ड्रेसिंग स्टैंड के उपयोग की आवश्यकता है। तो नेक्स्ट की क्वेश्चन की बात करें तो वर्दी बनाने के लिए निम्नलिखित कपड़े में से कौन सा पसंदीदा है? इसके ऑप्शन है ए साटन, बी फ्लालेन, सी गैबर्डिन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही उत्तर है गैबर्डिन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कौन सा एक सिकन मुक्त कपड़ा है? इसके ऑप्शन है ए नायलॉन, बी सिल्क, सी कपास, डी ऊन। इसका सही उत्तर है नायलॉन एक सिकन मुक्त कपड़ा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलाई मशीन में निम्नलिखित में से किसमें बॉबिन रखा जाता है? बॉबिन केस के अंदर, बी फीड डॉग के अंदर, सी स्पूल के अंदर, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस, इसका सही उत्तर है बॉबिन केस के अंदर सिलाई मशीन में बॉबिन रखा जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्राकृतिक फाइबर है? ऑप्शन है A polyester, B acrylic, C nylon, D cotton. इसका सही उत्तर है कॉटन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रकार के गाउन डिजाइन में किसके नीचे गाउन लटकता है? इसके ऑप्शन है A trimmed, B mermaid, C tulip, D sheath. इसका सही उत्तर है ट्रैम्प्ड। गाउन डिजाइन में नीचे गाउन लटकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसमें धागे का स्पूल रखा जाता है? इसके ऑप्शन है A spool pin, B thread guide, C spool spindle, D इनमें से कोई भी नहीं। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको E L F G H भी कहा जाता है? इसके ऑप्शन है ए पफ आस्तीन, बी सादा आस्तीन, सी ट्यूलिप आस्तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही उत्तर है सादा आस्तीन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कपड़े में से कौन सा ग्रीष्मकालीन वस्त्र बनाने के लिए सबसे उपयुक्त है? इसके ऑप्शन है A silk, B nylon, C cotton, D polyester. इसका सही उत्तर है सी कॉटन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित फाइबर में से कौन सा जलरोधक कपड़ा बनाने के लिए उपयुक्त है? इसके ऑप्शन है nylon, B viscose, C polyester, D इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही उत्तर है नायलॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीने और कमर के बीच के कपड़े के हिस्से को संदर्भित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उपयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन है A midriff, B empire, C surplice, D corset. इसका सही उत्तर है मिडरिफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इनमें से कौन सा सुई को अपने स्थान पर बनाए रखता है? इसके ऑप्शन है ए सुई प्लेट, बी सुई लेवर, सी सुई गेज, डी इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही उत्तर है इनमें से कोई भी नहीं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इनमें से कौन सा सुई की गति को नियंत्रित करता है? इसके ऑप्शन है A pressure foot, B same gauge, C हाथ पहिया, डी बॉबिन। इसका सही उत्तर है हाथ पहिया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा टेक ऐप लीवर की गति को नियंत्रित करता है? इसके ऑप्शन है A pressure foot, B same gauge, C हाथ पहिया, डी बॉबिन। इसका सही उत्तर है हाथ पहिया टेक अप लीवर की गति को नियंत्रित करता है। तो लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रकार के वस्त्र बनाने में से कौन सा गोटा है? इसके ऑप्शन है ए बुना हुआ कपड़ा, बी कढ़ाई वस्त्र, C heat transfer printing, D इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही उत्तर है कढ़ाई वस्त्र। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा खत्म होता है लेवल वन। तो नेक्स्ट आने वाली वीडियो में हम लेवल टू को डिस्कस करेंगे, तब तक बने रहिए हमारे साथ। अगर आपने इस टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।